बाले होब बाले होब बाले होब ज्यादा पसंद आने वाला है तो चलिए जल्दी से उपन करके देख लेते हैं इसके सारे फीचर तो इसको मैं यूज़ कर रहा हूं इंडूस 10 पर और माइक्रोब स्टोर से मैं इसको स्टॉल किया है तो यहां पर ओपन करने के पाद आपको दो अपसन देखता है पिक्चर यहां पर हमागी पेखने की यह जैण के लिप्रेट के लिए गटन देखाई देगा देखाएन के देखाए देगा लेकिन यह जो auto engines है यह अच्छी तरी किसे काम नहीं करता है तो मैं आपको recommend करूंगा कि आप इसको use ना करे और यहाँ पर बाकी सारी कुछ चीज़े आपको ओपर की तरफ देखने को मिलता है यहाँ पर सबसे पहले डिटी में सबसे पहले आपको मिलता है filter का option यहाँ पर आपको basic, charm, black and white, portrait, nature, color pop का भी filter देखने को मिल जाता है तो color pop यहन की चीज़े हम colors plus reading कहते हैं तो इसको आप use कर सकते हैं बहुत ही बढ़िया effect यहाँ पर बनके आता है और यहाँ पर आपको निची के तरफ और जैसे की देखने को मिल जाता है dual tone का filter यहाँ पर हो गया filter and then आपका आथा cropping का option, cropping के अंदर आपने photo को crop, flip, wrote and straighten कर सकते हैं यहाँ पर आपको बहुत सारे aspect ratio देखने को मिल जाएंगे तो यहाँ पर जो basic सारे चीज़े होते हार एक photo determine यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा then color के अंदर आपको temperature, tint, bivarance and situation देखने को मिल जाता है effect के अंदर आपको clarity, grain, dehage and fade and wickedity का option देखने को मिल जाता है and then आपका आता है details का tab जहाँ पर आपको एक बहुत ही important tool जैसे की noise reduction tool and color noise reduction tool देखने को मिल जाता है यह adobe का free software में बहुत ही कम देखने को मिलता है, adobe lightroom, cc mobile application and then adobe photoshop express के अंदर यह आपको free में देखने को मिल जाएगा then आपको आता है split tone, split tone का जो भी सारे control से यह सब कुछ चीज़े आपको यहाँ पर दिख जाएंगे and then last में एक चीज़ यहाँ पर add किया है, वह है blur, blur के अंदर जैसे snap speed में होता है radial and full blur तो यह आप यहाँ से कर सकते हूं and then हमारा जो next tool है, वह है healing tool, यह healing tool है add of lightroom CC जो mobile application है उसके अंदर locked रहता है लेकिन यहाँ पर यह healing tool है पूरा unlocked है बिल्कुल free में आप इसको यूज कर सकते हो, तो मैं आपको यहाँ पर एक पर करके दिखा देता हूं, ठीक है तो इस तरह से आप यह healing tool को यूज करके कोई भी area को remove करने में तो आपको आता है रेडा एफेक्ट को remove करने के लिए tool जो flash के बचे से रेडाय बनता है उसको लिए and then यहाँ पर आता है चीज़ बॉडर वाला यह Photoshop ने नया एड किया और फ्री के अंदर यह आपको देखने को मिल जाएंगे एंड उपर की तरफ बाकी कुछ basic settings यहाँ पर do undo का बटन एंड ओटो हिंएंज का बटन एंड फ्रीवियास जूमीन एंड यहाँ पर share का बटन वाला यहाँ पर यहाँ पर वाला यहाँ फाली खर यहाँ पर यहाँ पर बीक्तर भीक्टर दो आख कर्किश और बटन